इसे गलती से भी पूड़ी, कचौरी या समोसा ना समझ लेना। आज हम बना करके तैयार करेंगे हरे मटर से बहुत ही फ्रेश और बहुत ही नए तरीके की Recipe, जिसे आज से पहले आपने शायद ही कहीं देखा होगा। तो पूड़ी, कचौड़ी, समोसा के अगर आप दीवाने हैं तो इस Recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही अलग, बहुत ही यूनिक Recipe है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी में जैसे ही उबाल आने लगेगा हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप जितना मटर। तो यहाँ पे मैं फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अभी मार्केट में बहुत ही बढ़िया मटर आ रहे हैं, तो क्यों ना हम ठंडी में ये मज़ेदार से हरे मटर की रेसिपीज़ नई नई और अलग अलग तरीके की बना करके खाएं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा नमक ही ऐड कर दिया है। नमक ऐड करने के बाद इसे हम थोड़ा देर बॉयल होने देंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, 80 टू 90 परसेंट बस इसे पका लेना है। आप देख सकते हैं बढ़िया से ये cook हो गए हैं। ये ऊपर सरफेस पे तैरने लगेंगे तो समझ जाइएगा कि हमारा जो मटर है वो बढ़िया से गल गया है। तो चलिए मटर को रखते हैं साइड में। अब सेम कढ़ाई में मैंने ले लिया है एक चम्मच जितना घी। जैसे मैंने यहाँ पे घी का इस्तेमाल किया है, आप यहाँ पे चाहे तो तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके बाद इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, थोड़ा सा बढ़िया से इसे क्रैकल होने देंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जितना चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ पे हम अपने नाश्ते को थोड़ा सा कलर देने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। और इसके बाद यहाँ पे एक कप जितना पानी ऐड कर देंगे। तो अब इसमें साथ ही साथ हम ऐड कर देंगे हरा धनिया और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे, थोड़ा नमक कम ही इस्तेमाल करना है हमें। अब इसके बाद जैसे ही पानी में उबाल आने लगेगा हम इसमें ऐड कर देंगे चावल का आटा। तो थोड़ा-थोड़ा करते हुए हमें चावल का आटा इसमें इस्तेमाल करना है। आप इस Recipe को चावल के आटे की जगह पे सूजी से भी बना सकते हैं। और आजकल क्या है कि चावल का आटा सभी के पास अवेलेबल हो जाता है और चावल के आटे से इसे बनाना बहुत ही आसान हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे चावल का आटा इस्तेमाल किया है। अब इसके बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और मिलाते मिलाते यहाँ पे फ्लेम को मैंने लो रखा है और मिलाते मिलाते आप देखेंगे कि ये अच्छे से मिल जाएंगे, एक साथ हो जाएंगे। तो हमें क्या करना है, इन्हें हम ढक करके थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। चलिए देख लेते हैं बाकी की तैयारी। अब यहाँ पे एक मिक्सर जार में हम मैंने यहाँ पे बारीक काट करके दो हरी मिर्ची ली है, साथ ही तीन से चार कली लहसुन के लिए एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और इसी के साथ हम यहाँ पे ऐड कर देंगे थोड़ा सा हरा धनिया, लगभग एक चम्मच के करीब, और इसे हम बिना पानी डाले हल्का दरदरा पीस लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बढ़िया से दरदरा पीस चुका है। इसे भी अब हम रखेंगे साइड में। इतनी देर में हमारा आटा जो है वो थोड़ा सा सेट हो गया है। तो हम क्या करेंगे, इसे हम हाथों से इस तरीके से मसल लेंगे। इस तरीके से मसलने से क्या होगा, हमारे आटे में थोड़ी सी लोच आएगी, जिससे कि हमारा नाश्ता बनाने में आसान होगा। तो ये मैंने इसे इस तरीके से मसल लिया है। अब रखेंगे इसे साइड में। अब चलते हैं मज़ेदार सी चटपटी सी मटर की स्टफिंग तैयार करने के लिए। तो स्टफिंग तैयार करने के लिए यहाँ पे मटर को हमें दरदरा पीस लेना है। ये देखिए इस तरीके से, बिल्कुल आप चाहे तो बहुत महीन भी पीस सकते हैं, लेकिन मैंने इसे हल्का दरदरा ही रखा है। अब यहाँ पे एक पैन में एक चम्मच तेल गरम करेंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच जितना जीरा।
बहुत थोड़ा सा जीरा का इस्तेमाल करना है, जैसे ही हल्के से क्रैकल होने लगेंगे तो जो हमने अभी लहसुन, अदरक और मिर्ची का और धनिया का जो क्रश करके रखा था उसे हमें इसमें ऐड कर देना है। बहुत ही बढ़िया खुशबू आता है, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो इसे भी हम हल्का सा भून लेंगे। अभी यहाँ पे फ्लेम को मैंने लो रखा हुआ है और लो फ्लेम पे ही हमें इसमें ऐड कर देना है प्याज। अब फ्लेम को मीडियम कर देंगे, जैसे ही प्याज को ऐड करेंगे तो क्या करे होगा कि प्याज जो है जल्दी से भुन जाएगा। तो प्याज का कलर हमें चेंज नहीं करना है, हल्का सा कलर चेंज हो जाए, थोड़ा सा सॉगी हो जाए, बस उतना ही हमें इसे चाहिए। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, साथ ही आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो आप यहाँ पे चाहे तो मसालों का वेरिएशन कर सकते हैं, जो भी आपको जिस तरीके से आपको मटर की स्टफिंग पसंद आती है उस हिसाब से आप बना सकते हैं। और साथ ही मैंने इसमें ऐड कर दिया है आधा चम्मच के जितना आमचूर पाउडर। आप यहाँ पे चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, चाहे तो गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। अब इन्हें अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद जो हमने मटर को क्रश करके रखा था उसे हमें इसमें ऐड कर देना है। तो आप देख सकते हैं हमारा मटर जो है वो कितना बढ़िया दिख रहा है। थोड़ा सा नमक हम इसमें ऐड करेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। आप यहाँ पे हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। अब इसके बाद इसे मिलाने के बाद हमें इसमें ऐड कर देना है कसूरी मेथी। तो मैंने यहाँ पे लगभग डेढ़ चम्मच के करीब कसूरी मेथी को हल्का सा तवे पे रोस्ट कर लिया था और उसके बाद इसे इस तरीके से क्रश करके ऐड कर दिया है। बहुत ही फ्लेवर इन्हेंस हो जाता है कसूरी मेथी ऐड करने से। तो ये हमारी मज़ेदार सी चटपटी सी स्टफिंग तैयार है। चलिए अब चलते हैं मेन प्रोसेस में। अब यहाँ पे जो हमने आटा गूंथ करके रखा था उसका मैंने इस तरीके से पेड़ा बना लिया है। अब थोड़ा सा हम इसके ऊपर तेल अप्लाई करेंगे। तेल अप्लाई करने से क्या होगा कि ये आसानी से बिल जाएँगे। आप यहाँ पे चाहे तो इसे सूखे गेहूँ के आटे से भी बेल सकते हैं या फिर चावल का आटा लगा करके इसे बेल सकते हैं, वो भी आसानी से बिल जाएँगे। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही पतला इसे बेल करके तैयार कर लिया है। अब ग्लास या कटोरी किसी की भी मदद से हमें इसके इस तरीके से गोल गोल पीसेस कट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस मैंने बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखी है। इसी तरीके के हम बाकी सारे तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने स्टफिंग इस तरीके से रख देना है, ये देखिए इस तरीके से। तो सारे में हमने स्टफिंग इस तरीके से भर दिया है और इसी तरीके से एक और बना करके हमें इसे इस तरीके से सील कर देना है। ये देखिए बहुत ही आराम से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आता है। और ये प्रोसेस आपको तुरंत के तुरंत करना है। अगर आटे को आप बहुत ज़्यादा देर तक रख देंगे ना तो ये आटा सेट होने नहीं पाएगा। मतलब कि जब जैसे जैसे ये आटा सेट ठंडा होता है वैसे वैसे आपका ये नाश्ता क्रैक होने लगेगा बीच से। तो ये प्रोसेस आपको जल्दी जल्दी करना है और इस तरीके से हम सारे बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे बना लिए हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल चंद्रकला मिठाई जैसे दिख रही है। चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं।
इसके लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था और इस तरीके से की जाली वाली छन्नी ले ली है। इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और सारे अपने नाश्ते को इसमें डाल करके पाँच से सात मिनट के लिए हल्का सा स्टीम कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। और ये हमारा बहुत ही बढ़िया से पाँच से सात मिनट में स्टीम हो गया है, आप देख सकते हैं। आसानी से ही निकल जाते हैं, बहुत ही मज़ेदार ये हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। तो अब आप नाश्ते को इस तरीके से ही खा सकते हैं, चाहे तो। मैं आपको इसे कट करके भी दिखाती हूँ। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेम्पटिंग बन करके तैयार होता है। बिल्कुल समोसे कचौड़ी की याद दिला देगा आपको ये नाश्ता। तो ये हेल्दी से नाश्ता आप इसी तरीके से खा सकते हैं, लेकिन मैं इसे लगाऊँगी एक मज़ेदार सा तड़का। तो इसके लिए हम तड़के पैन में तेल गरम कर लेंगे या घी गरम कर लेंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे जीरा, थोड़ा सा करी पत्ता, साथ ही हरी मिर्ची ऐड कर देंगे और अपने नाश्ते को इसमें हमें अरेंज कर देना है इस तरीके से। आप चाहे तो इस नाश्ते को डीप फ्राई भी करके खा सकते हैं और चाहे तो इसी तरीके से भी खा सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे। दोनों तरीके से आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा, इसका फ्लेवर वो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आने वाला है। तो मैं उलटते पुलटते हुए इसी तरीके से इसे सेक लूँगी। आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता अभी से देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में तो बहुत ही मज़ेदार लगता है। आप इस तरीके से बना करके रात को शाम को रख सकते हैं, जब भी दिल करे आप इस तरीके से इसे तड़का लगा करके बच्चों के टिफ़िन में या सुबह नाश्ते में आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही फिलिंग, बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। Recipe अगर अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ कल एक और मज़ेदार सी Recipe के साथ। Till then take care and bye.